नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने चैनल एस्ट्योलोजिकल गुरुजी में और हमसे जुनने के लिए हमारे चैनल को सस्क्राइब कर सकते हैं और साथ में ही बेल आइकन को दबाए जिससे आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके जूट बोलना बीना सोचे समझे किसी कारिय को परम्भ कर देना दो साहस करना छल कपट करना मुर्खता पुरवक कारी करना लोव करना आपवित्रे रहना और निर्द्याता यस्त्रियों की सभाविक दोस्त कहे गए हैं भोजन के लिए अच्छे परदार्तों का प्राप्त होना उन्हें खाकर पचाने की सकती होना सुन्दर स्तरी का मिलना और उसकी उभोग के काम सकती होना धन के सांसां दान देने की इक्षा होना ये बाते मनुष्य को किसी महान तब के कारन ही प्राप्त होती है जिसका बेटा वस में रहता है, पत्नी पती की इक्षा के अनुरुप कारे करती है और जो व्यक्ती धन की कारण पूरी तरह संतुष्थ है, उसके लिए पृत्वी ही स्वर्ग के सम्मान है पुत्र उन्हें ही कहा जा सकता है जो पिता के फक्त होती है पिता भी वही है जो पुत्रों का पालन पूसन करता है इसी प्रकार मित्र भी वही है जिसे विश्वास किया जा सकता है और पत्नी भी वही है जिसे सुक की प्राप्ती होती है जो पीट फीछे कारे को विगारे और सामने होने पर मीठी मीठी बाते बनाए ऐसे मित्रों को उसे घरे के समान त्याग दिना चाहिए जिसके मुँपर तो दूद भरा हुआ है परंतु अंदर विस है जो मित्र खोटा है उस पर तो विस्वास ही नहीं करना चाहिए लेकिन जो मित्र अच्छा है उस पर भी अती विस्वास नहीं करना चाहिए क्योंकि केसी कारण वस यदि वह नराज हो गया तो सारे भेत खोल देगा यदि सफल वनना है तो मनन से सोचे हुए कारे को वानी द्वारा परकट नहीं करना चाहिए परन्तु मनन पुर्वक भली परकार सोचते हुए उसकी रक्षा करनी चाहिए और चूप रहते हुए सोचे हुए बात को कारे रूप में बदलना चाहिए मुर्खता और जावाने निश्चे दुरूप से दुखदाई है दूसरों के घर में निवास करना अर्थात किसी पर आसित होना तो बहुत ही कश्च दायक होता है सभी पहारों पर रत्न और मनिया नहीं मिलती नहीं प्रतेक हाथी के मस्तक में गज्मुक नामक मनी होती है प्रतेक मन में चंदन भी उत्पन नहीं होता इसी प्रकार सज्जन पुरू सभी अस्थानों पर नहीं मिलते बुद्धिमान लोगों को चाहिए कि वो अपने पुत्र और पत्नियों को अनेक प्रकार के अच्छे गुनों से युक्त करे उन्हें अच्छे कारियों में लगाई क्योंकि नीती जानने वाले और अच्छे गुनों से युक्त सज्जन सभाव वाले विक्ति ही कुल में पुझनी होते हैं वे माता पिता अपने बच्चों के सत्रू हैं जिनोंने बच्चों को पढ़ाया लिखाया नहीं क्योंकि अनफट वालक बिद्वानों के शमू में सोभा नहीं पाता उसका सदेवत्र असकार होता है बिद्वानों के समू में उसका अपमान उशी प्रकार होता है जैसे हंसो के जुन में बगलो के स्थिती होती है अती लार दुलार से बच्चों में बहुत से दोस उत्पन हो जाती हैं उनको उचित डंड देने के गुनों का विकास होता है इसलिए बच्चों को अती लार दुलार नहीं करना चाहिए गलती होने पर उचित डंड भी देना चाहिए पतनी का पिछोड़ना, अपने बंदु बंधों से अपमानित होना, कर्ज चड़े रहना, दुष्ट अत्वा बुडे मालिक के सेवा में रहना, निर्धन बने रहना, दुष्ट और स्वार्थी लोगों के साथ रहना, ये सब ऐसी बाती हैं जो विना अगनी के सरीर को हर समय जलाती रहती है, जो विक्ष बिलकुल नदी के किनारे पैदा होते हैं, जो इस्तरी दूसरों के घर में अर्थार्थ पराये लोगों के आस्रिद रहती है, और जिस राजा के मंत्री स्वार्थी होते हैं, वे जल्द ही नश्ट हो जाते हैं, ब्रामनों का बल विद्या है, राजाओं का बल उनकी शेना है, बहपारियों का बल उनका धन है और सद्रों का बल दूसरों की सेवा करना है। वेस्या निर्धन पूर्षों को, प्रजा प्राजित राजाओं को, पक्षी फलहिन व्रिक्षों को और अचानक आया हुआ अतिती भोजन करने के बाद घर तिर्द्याग कर चले जाती है। ब्रामन दफ्षिना प्राप्त करने के बाद याजमान का घर छोड़ देती हैं, बिद्या प्राप्त करने के बाद सिश्च गुरु की आसरम से पिता ले लेता है। वन मी आग लग जाने पर वहां रहने वाले पसुल संगल को जोड़ कर दूसरी जंगल में चले जाती हैं। बुरे चरित्र वाली, आकरन दूसरों को हानी पहुचाने वाली ता गंदी अस्थान पर रहने वाले वेक्ती की साथ जो पुरु स्मित्तता करता है, वो जल्द ही नश्ट हो जाता है। प्रेम भराबरी वाले वेक्तियों में ही ठीक रहता है, यदि नौकरी करनी है तो राजी की नौकरी करनी चाहिए, लेकिन नौकरी से भी अच्छा कारे प्यापार करना है, और उत्तम गुनों वाली इस तरी की सोभा घर में ही है। दोस्तों फिलाल इतना है, यदि वीडियो अच्छी लगे है तो वीडियो को लाइक करें, कॉमेंट बॉक्स में ओम नमस्ति वाली खें और आमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, धन्यवाद दोस्तों